हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में आप सबके साथ एक बहुत ही आसान सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिस रेसिपी से आप अपने रेड वेलवेट केक का स्पंज बना सकते हो, रेड वेलवेट मफिन बना सकते हो, रेड वेलवेट कपकेक बना सकते हो और बहुत सारे डिफरेंट चीज़ें आप इस रेसिपी से क्रिएट कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ रेड वेलवेट मफिन की रेसिपी। इस रेसिपी से आप बहुत आसानी से तीनों चीज़ें बना सकते हो और बहुत आसान रेसिपी है, सिंगल बोल रेसिपी है। फिलहाल में मेरे पास बहुत सारे मफिन्स के ऑर्डर्स आए थे जिसमें मैंने डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर के मफिन बनाकर तैयार करी थी। उनमें से ही मैं आपके साथ आज रेड वेलवेट मफिन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बाकी रेसिपीज भी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। तो सबसे पहले मैंने एक मिक्सिंग बोल लिया है, उसके बाद इसमें मैं ऐड किया है एक कप मिल्क। मिल्क को मैंने 250 ml वाले अपने मेजरिंग कप से मेज़र किया है, तो ये ml में ये 250 ml मिल्क है। मिल्क को थोड़ा सा गुनगुना करके लेंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे दो टीस्पून सिंथेटिक वाइट विनेगर और इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद आप देखोगे कि मिल्क जो है थोड़ा सा कर्डल हो गया है और उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे refined oil, vegetable refined oil. तो यहाँ पर मैंने one third cup vegetable refined oil इसमें ऐड कर दिया है। सारे इंग्रेडिएंट्स मैं आपको आज 250 ml वाले मेजरिंग कप से दे रही हूँ। आप चाहो तो 250 ml का मेजरिंग कप भी यूज़ कर सकते हो और इससे कम का मेजरिंग कप आपको यूज़ नहीं करना है, बट इस रेसिपी के लिए आप 240 ml का मेजरिंग कप अगर आपके पास है वो आप यूज़ कर सकते हो। तो ऑयल को ऐड करने के बाद मैंने इसमें half teaspoon vanilla essence add कर दिया है और उसके बाद इसमें मैंने ऐड किया है कलर मिस्ट का रेड फूड कलर और वन फोर्थ टी स्पून समथिंग मैंने रेड फूड कलर इसमें ऐड किया है और उसके बाद एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया है। उसके बाद इसके ऊपर मैंने छलनी रख दी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पाउडर्ड शुगर। तो तो वन कप पाउडर शुगर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम मैदा और ऑल पर्पस फ्लावर। तो इसमें मैंने one and half cup all purpose flour और मैदा ऐड किया है। Two teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda, one four teaspoon मैंने इसमें नमक ऐड किया है और उसके बाद दो टीस्पून मैंने कोको पाउडर ऐड किया है। जब भी आप रेड वेलवेट केक बनाओ तो उसमें जो कोको पाउडर ऐड करना है वो आपको नेचुरल प्रोसेस का यूज़ करना है, क्योंकि डच प्रोसेस का कोको पाउडर यूज़ करने से रेड वेलवेट केक स्पंज का या इनके कप केक्स का कलर बहुत डार्क हो जाता है। तो जब भी आप रेड वेलवेट केक बनाओ, जो कोको पाउडर यूज़ करो वो आप नेचुरल प्रोसेस वाला यूज़ करो। ऐसा करने से आपके रेड वेलवेट केक का कलर कभी भी खराब नहीं होगा, वो एकदम डार्क रेड ही बनेगा। उसके बाद सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से छान लेंगे और छानने के बाद एक smooth and lumps free batter बनाकर तैयार करेंगे। तो बैटर को बनाते टाइम बिल्कुल भी बैटर को ओवर मिक्स नहीं करना है, बैटर को हल्के हाथों से धीरे धीरे करके मिक्स करेंगे। केक बनाते टाइम कभी भी बैटर को आप जब भी आप ओवर मिक्स कर दोगे तो आपका केक जो है हार्ड बनेगा, टफ बनेगा। तो केक का बैटर बनाते टाइम उसे हल्के हाथों से मिक्स करें और बैटर को एक ही डायरेक्शन में मिक्स करें। तो यहाँ पर बैटर बनकर अभी एकदम रेडी है, आप देख सकते हो एकदम कलर कितना प्योर रेड और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। बैटर की कंसिस्टेंसी केक कप केक बनाते टाइम थोड़ी सी गाढ़ी ही होनी चाहिए, बहुत रनी कंसिस्टेंसी का बैटर होगा तो आपका जो मफिन होगा उसमें आप जो भी चीज़ें ऐड करोगे वो नीचे बैठ जाएँगी। तो मफिन बनाते टाइम बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम रिबन कंसिस्टेंसी की होनी चाहिए। तो ये मैं आज मफिन बना रही हूँ तो इसमें मैंने वाइट चोको चिप्स ऐड किए हैं। अगर आप कप केक बना रहे हो तो वाइट चोको चिप्स आप बिल्कुल अवॉइड कर सकते हो और ऐड भी करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने मफिन बनाए हैं, इसीलिए मैंने इसमें वाइट चोको चिप्स ऐड किए हैं। और यही रेसिपी आप सेम वन के Cake के लिए, केक स्पंज बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। ये जो बैटर होता है वो 600 ग्राम का होता है और इससे आप अपने रेड वेलवेट केक का वन के का केक बना सकते हो, वन के का रेड वेलवेट केक बना सकते हो इस रेसिपी से। और इसी रेसिपी से आप अपने कप केक्स भी बना सकते हो। सेम रेसिपी आप कप केक, मफिन और रेड वेलवेट केक स्पंज के लिए यूज़ कर सकते हो। तीनों ही रेसिपी, एक ही चीज़ से आप तीनों रेसिपी बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं अभी मफिन बना रही हूँ। तो मफिन बनाने के लिए मैंने इसमें वाइट चोको चिप्स ऐड किए थे। टॉप पर भी मैं थोड़े वाइट चोको चिप्स ऐड करूंगी। अगर आप कप केक बना रहे हो तो वाइट चोको चिप्स स्किप कर सकते हो और केक स्पंज में आपको वाइट चोको चिप्स बिल्कुल भी ऐड नहीं करने हैं। तो इस बैटर से टोटल बारह मफिन बनते हैं। ये काफ़ी बड़े साइज का, एकदम लार्ज साइज का पेपर कप है। अगर आप मीडियम साइज का पेपर कप यूज़ करोगे तो 14 मफिन बनेंगे, 14 कप केक बनेंगे। और अगर आप लार्ज साइज का यूज़ कर रहे हो तो इससे ट्वेल्व मफिन बनेंगे, ट्वेल्व कप केक बनेंगे। तो इस तरीके से मैंने पेपर कप्स में बैटर को डाल दिया है। उसके ऊपर टॉप पर मैंने फिर से choco chips, white sorry white choco chips add कर दिए हैं और उसके बाद अब हम इसे बेक कर लेंगे। 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रीहीट करने के बाद इसे हम 20 टू 25 मिनट के लिए बेक करेंगे। ऑलमोस्ट 22 मिनट में ये बेक हो जाएंगे, तो आप 20 टू 25 मिनट तक इन्हें बेक कर सकते हैं। आप देख सकते हो बेकिंग के बाद भी कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है, बहुत ही ब्यूटीफुल रेड कलर आया है और ये मफिन बनकर रेडी है। मेरे पास अभी फ़िलहाल में बहुत सारे मफिन के ऑर्डर थे, लगभग मैंने हंड्रेड मफिन बनाए थे डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स में और उनकी रेसिपी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। आज मैंने आपके साथ रेड वेलवेट मफिन्स की रेसिपी शेयर की है। तो रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।